CCA की और वीडियोस देखने के लिए Subscribe करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
त्यागी बिरादरी के साथ खड़ा होना जी, सुनील त्यागी को जिताना और चार बजे ही मुंदा मार देंगे संजीव बालियान को।
अच्छा।
हमारे बारह गाँव से त्यागी हो गए हैं, पूरा समर्थन है यहाँ से उन्हें, उन्हें कोई पूछ नहीं रहा त्यागी समाज को।
रही बात विकास की, कहो जाओ संजीव बालियान का यहाँ कोई विकास नहीं, जिला पंचायत ने बहुत काम करे।
हम उसके मजदूर हैं।
किसके?
संजीव बालियान के।
अच्छा।
वो का है किसान का मतलब जाट, समझ गए? तो हम मजदूर नहीं बनने के, हम किसान किसान ही रहेंगे। उससे तो ज़्यादा ज़मीन हमारे पर। एक मंत्री के मुंह से क्या इस तरह की बात अच्छी लगा? उन्होंने तो ये समझ लिया tayagi samaj से तो वोट मांगने का कोई मतलब ही नहीं। इस तरह का आंदोलन होगा तो उसमें सब साथ रहेंगे।
हाँ जी। क्या आप भी बाकियों की तरह यहाँ बिरादरी के सवाल पर वोट कर रहे हैं? किन सवालों पर वोट?
मैं बिरादरी के लिए करूँगा जी। दो दिन में बुलडोजर चल गया वहाँ पे, पच्चीस हजार का इनाम ही घोषित कर दिया। हमें लंगड़ा त्यागी, फलाना त्यागी, ये क्या है? मतलब कि हमारा कोई वो ही नहीं, वजूद ही नहीं है।
कोरोना के टाइम पे सबकी जॉब चली गई, उसके बाद किसी को इक्का दुक्का को मिल ली, किसी को दस हज़ार मिल ले, किसी को बारह मिल ले, पढ़ाई कर रखी पाँच पाँच छः छः लाख रुपए खर्च कर रखे, नौकरी मिल ली दस बारह हज़ार रुपए की। इससे अच्छा तो अपना गाँव में काम कर लेंगे।
मरीज तो कैंसर के दो एक तो मर गए लिए, एक दो एक और भी हैं, आओ आपको दिखाते हैं अभी।
अच्छा, बहुत दिक्कत मतलब उस तरीके हाँ जी।
दिक्कत ही दिक्कत है जी।
पहले जनसंघ में था अब बीजेपी में जब तो वोट उसे ही दे रहा।
जी, हाँ जी अच्छा,
करता कोई कुछ है नहीं बाबूजी। यहाँ गुंडों का राज हो रहा। चार की ये सुना, और मैं पिछले ही योजना तो इसमें है बीजेपी में।
CCA में आपका स्वागत है। हम अभी Muzaffarnagar सीट के नीरमाना गांव में हैं। ये एक tayagi samaj के tayagi samaj बहुल गांव है। यहाँ आसपास लगभग बारह गांव हैं जहाँ पर बहुमत यहाँ tayagi samaj के लोगों की है। इस बार चुनाव में, Muzaffarnagar के चुनाव में भाजपा ने जो यहाँ के सिटिंग एमपी हैं, जो सांसद हैं फ़िलहाल sanjeev baliyan जी, उन्हीं को ही टिकट दिया है। सपा से हरिंदर मलिक जी हैं, बसपा से दारा सिंह प्रजापति जी, और उसी के साथ साथ यहाँ पर एक निर्दलीय उम्मीदवार सुनील त्यागी जी भी खड़े हैं। आइए देखते हैं यहाँ पर tayagi samaj का, tayagi samaj के बीच में क्या रुझान है चुनाव का। इस बेल्ट में ज़्यादातर पिछली बार तो भाजपा को वोट पड़ी थी, क्या इस बार बदलाव होगा? क्या इस बार लोगों या लोग सरकार से खुश हैं, वहीं पर वोट जाएगी? आइए पता करते हैं। जी राम राम जी। जी आ, आप नीरमाना गांव से हैं जी?
जी।
जी, क्या नाम हुआ जी?
डॉक्टर बिट्टू।
डॉक्टर साहब आप आ, मतलब डॉक्टर हैं या कहाँ पर, यहाँ गांव में क्लिनिक है?
में, हाँ जी।
ठीक है जी। दस साल आपका अपना प्राइवेट क्लिनिक है, दस साल कैसा रहा है काम धंधे के लिए? कुछ सुधार आया है या दिक्कतें बढ़ी हैं?
बस सुधार भी बहुत हुआ जी।
ठीक है, तो ये बताइए अभी चुनाव आ रहा है, किस तरफ आप लोग जाने की सोच रहे हैं? आपका पर्सनली क्या मत है?
भाजी मतलब भाजपा का जी रो रही बताऊंगे इनका ये आदमी खड़ा सोजनी तगान से सुनील त्यागी।
अच्छा, आप भाजपा से ही हैं?
हाँ जी।
अच्छा, आप भाजपा के सदस्य हैं।
हाँ जी।
आप का नाम जी?
अमरीश कुमार त्यागी जी।
अमरीश कुमार त्यागी जी, ठीक है। हम आपके गांव में आए हैं, ज़रा पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि किस वक्त किस बार क्या रुझान है और लोगों से भी बात करेंगे। अमरीश जी, फ़िलहाल बताइए क्या लग रहा है, कहाँ आप वोट करने की इस बार सोच रहे हैं?
वोट तो जी देखो अपना अपना अधिकार है लेकिन थोड़ा सा जो हमारा बिरादरी भाई से खड़ा है प्रत्याशी, तो इसलिए हम सुनील त्यागी को वोट सपोर्ट करेंगे।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
और नहीं तो हर अंदर को भी वोट मिलेंगी और भाजपा को भी वोट मिलेंगे यहाँ से तो वैसे।
हम्म। तो आप एक चीज़ बताइए, जैसे सुनील त्यागी जी यहाँ निर्दलीय खड़े हैं, आ, आपको लग रहा है कि tayagi samaj के अलावा भी उनको ठीक ठाक वोट मिलेंगे जिससे आ, उनके जीतने की चांस बनेंगे?
हाँ जी, वोट क्यों नहीं मिलेंगे, वोट तो छत्तीस बिरादरी में से मिलेंगे जी, ऐसी कोई बात नहीं।
हम्म। हम्म।
और हमारे बारह गाँव से त्यागी हो गए हैं, पूरा समर्थन है यहाँ से उन्हें, और जो उधर से भी हैं तो उनको भी tayagi samaj से बहुत समर्थन मिल रहा।
नहीं तो ये tayagi samaj जैसे आप कह रहे हैं, पिछली बार अगर मैं गलत नहीं कह रहा हूँ तो पिछली बार तो काफ़ी हद तक चौदह में भी उन्नीस में भी भाजपा पे वोट गई थी, तो इस बार क्या बदल गया है कि आपको एक स्वतंत्र या निर्दलीय उम्मीदवार की ज़रूरत पड़ी है tayagi samaj को?
बस वो तो ये हो जी, उनका अपना अपना विचार है, उन्होंने कुछ सोच के ही खड़े हुए होंगे।
हाँ। हाँ जी।
tayagi samaj को जैसा कोई आगे को बढ़ावा देने के लिए हो, तो उन्होंने सोचा भाई हम भी तो कहीं को चले आगे को, जब भी तो हमें कोई पूछेगा नहीं, कोई पूछ नहीं रहा tayagi samaj को।
हम्म। आ, जी हाँ जी, गोपाल जी, गोपाल जी बताइए, चुनाव आ रहे हैं, क्या लग रहा है इस बार?
बस सब तो बता दिया नम तो बिरादरी से आता और ये पूछ लें सबसे।
आप बिरादरी के साथ ही है सुनील त्यागी, क्या यही मुख्य मुद्दा है?
बस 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 ये हाँ ये मुद्दा।
अच्छा जी, चलिए नौजवान भी कई सारे बैठे हैं। जी साहब, क्या नाम आपका?
आंसू त्यागी नीरमाना जी।
आशु त्यागी। आशु, ये बताओ कैसे रहे हैं, आपकी क्या उम्र हो गई है?
मेरी इक्कीस साल जी।
इक्कीस साल।
जी।
पढ़ाई ख़त्म हो गई है, चल रही है?
हाँ बस पढ़ाई ख़त्म होगी जी।
तो कैसा रहा रोज़गार के अवसर, कैसे रहे हैं आपके सामने जब से पढ़ाई ख़त्म हुई है?
वो कुछ भी नहीं जी, गांव में ही है जी, बेकार है सब।
हम्म। हम्म। तो आपने भर्तियों के लिए ट्राई किया कहीं पर?
भर्ती तो जी ऐसी है, चार साल की कौन करेगा भर्ती।
हम्म। तो नौजवान तो भर भर के मोदी जी के साथ गए थे पिछले चुनाव में भी, उससे पहले भी, और बोला था कि भाई दो करोड़ रोजगार मैं पैदा करूंगा। आपको नहीं लग रहा है ऐसा कुछ हुआ है नौजवानों के लिए?
देखो जी, हमें मोदी, नरेंद्र मोदी जी के साथ, हमें sanjeev baliyan को काटना जी।
अच्छा, आपको यहाँ का वो नहीं पसंद?
हमें इनका पसंद नहीं जी, हम बेकार है जी, हम त्यागी बिरादरी के साथ खड़ा होना जी, सुनील त्यागी को जिताना और चार बजे ही मुंदा मार देंगे संजीव बालियान को सुबह ही।
क्यों, क्या दिक्कत हो गई? अच्छा। अच्छा, tayagi samaj से कितने लोग हैं इस बार जो सुनील त्यागी के साथ हैं?
फुल सपोर्ट है जी, पूरे हमारे बारह गाँव में जी खुल का सपोर्ट है जी।
फुल सपोर्ट अच्छा, एक चीज़ बताओ ऐसा क्या हुआ है कि tayagi samaj में आप कह रहे हैं इतनी नाराज़गी क्या आ गई भाजपा से या संजीव बालियान से कि आपने को उनके खिलाफ अपना एक उम्मीदवार खड़ा करना पड़ा है?
जी,
नर बैठा रहे, बैठा तुमसे भी बात
देखो जी, हम यो श्रीकांत वाला मैटर हुआ था, फिर भी टिकट ही सही दे दिया जी।
हम्म हम्म हम्म
ठीक है जी, अन्य अपने हमारे को टिकट दे देते हैं, छत्तीस बिरादरी भी साथ है, तो हमें यो काटना जी, और कुछ नहीं हम।
हम्म ठीक है, आपका नाम?
मेरा नाम आशु त्यागी है।
क्या करते हो आशु?
मैं जॉब करता हूँ।
कहाँ पे?
मैं नोएडा जॉब करता हूँ।
नोएडा जॉब करते हो। क्या उम्र हो गई आशु?
मेरी सत्ताईस साल है।
सत्ताईस साल। आशु, ये सत्ताईस साल आप हैं, नौजवान हैं, आ, कैसा रहा है जिस तरह का रोज़गार आप अपनी ज़िंदगी में चाहते थे, जिस तरह का, क्या उस तरह से चीज़ें खुली हैं आपके लिए या नहीं?
मेरे लिए रोज़गार तो मैं अब से थोड़ा मैं पाँच सात साल से जॉब कर रहा हूँ, तो मुझे मोदी जी के लिए इसमें कुछ वो कहना नहीं कि रोज़गार मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, ठीक है, बट फिर भी रोज़गार का बहुत इशू चल रहा है, आपको ही पता है देश में, ठीक है, तो मेरा तो मुझे इससे कोई वो है ही नहीं है।
ठीक है। ठीक है, तो चुनाव में आप कह रहे हैं कि मतलब रोज़गार आपके सामने एक मुद्दा है, लेकिन क्या आप भी बाकियों की तरह यहाँ बिरादरी के सवाल पर वोट कर रहे हैं? किन सवालों पर वोट?
मैं बिरादरी के लिए करूँगा जी।
ठीक है, तो क्या कर रहे हैं फिर?
मैं सुनील त्यागी जो कर रहा हूँ, और वोट क्या, मैं तो जी फुल सपोर्ट में कर रहा हूँ। मैं तो देखो उनके बैनर वैनर मतलब फुल तो पूरा वो करता हूँ।
ऐसा क्या हो गया है? पिछली बार जो एक तरफा संजीव बालियान की तरफ आप लोग गए थे, आप भी क्या इसी बात से नाराज़ हैं जिससे सब लोग नाराज़ हैं कि आपके एक नेता के वहाँ बुलडोज़र चल गया?
वो तो हो गया वहाँ का मैटर, वो तो उसे छोड़ो आप, वहाँ से भी इशू है थोड़ा सा, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे जिस आदमी ने हमारे साथ में बदतमीजी की थी उसी आदमी को फिर से टिकट दे रहे हैं वो लोग।
ठीक है, वो तो नोएडा का मैटर, हाँ ठीक ठीक है,
दो दिन में बुलडोजर चल गया वहाँ पे, पच्चीस हजार का इनाम ही घोषित कर दिया हमें, लंगड़ा त्यागी फलाना त्यागी, ये क्या है? मतलब कि हमारा कोई वो ही नहीं, वजूद ही नहीं है, वो खत्म करना चाह रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि हमारा यहाँ को कोई वो दिक्कत नहीं है। संजीव बालियान जी है, ठीक है, सबसे दो हज़ार चौदह में जीते, भारी वोटों से जीते, सेकंड टाइम में फिर आगे छः हज़ार कितने जितने जीते। अब उनकी कंडीशन जीतने वाले देखो सबको पता है, फिलहाल चौबीसी बिल्कुल नाराज पड़ी है, आपको पता है उसका, बिल्कुल नाराज है, कोई
चौबीसी मतलब राजपूतों की जो चौबीसी है उसकी बात हाँ
हमारे क्षेत्रीय भाई, ठीक है, मैं जानता हूँ वहाँ पे काफ़ी दोस्त है मेरे प्रत्याशी। और हमें सबसे बड़ी बात है देखो जी, अपना अपना ही होता है, कभी तो अपने के साथ जुड़े। हमारे पास आप देख लो सभी बिरादरी के पास अपना कोई ना कोई क्या है, जैसे मतलब बालियान इसमें खाप में हमारे ये नरेश टिकैत जी हैं, ठीक है जी, और राजपूत में संगीत सोम जी, हमारे पास ऐसा कोई भी नहीं था। अब तक अपने नेता हैं, सबके अलग अलग हैं, हमारे पास कोई नहीं था।
के अपने नेता
हमारे पास एक नेता है, वो मांगेराम त्यागी जी हैं, तो उनके साथ में तन मन धन से हर एक तरीके से साथ रहेंगे, मरेंगे जिएंगे।
तो ये नाराज़गी काफ़ी। आपका नाम?
वासु त्यागी।
वासु जी।
हाँ जी।
वासु, नौजवान हो, क्या करते हो आप?
मैं तो सर जो भी करता हूँ, अभी तो फिलहाल बेकार, बेरोजगार, घर अपना आराम से बैठे।
बेरोजगार हैं फिलहाल।
क्यों? लेकिन दो करोड़ नौकरियों का तो वादा हुआ था कि हर साल मिलेंगी।
दिखा दो जी मुझे कुछ हो आपके पास कोई डाटा वाटा हो।
हम्म। नहीं, डाटा तो मुझे कह रहा है कि बहुत बेरोजगारी बढ़ गई है, लेकिन अच्छा।
हाँ, कोई डाटा हो तो दिखा दो यहाँ कितनी दो करोड़ नौकरी मिलेगी तो।
हम्म हम्म।
नौकरी हम भी कर रहे थे, आठ दस साल से हम भी बाहर थे।
तो
कोरोना के टाइम पे सबकी जॉब चली गई, उसके बाद किसी को इक्का दुक्का को मिल ली, किसी को दस हज़ार मिल रहे, किसी को बारह मिल रहे, पढ़ाई कर रखी पाँच पाँच छः छः लाख रुपए खर्च कर रखे, नौकरी मिल ली दस बारह हज़ार रुपए की।
हम्म
इससे अच्छा तो अपना गाँव में काम कर लेंगे जी।
हम्म। तो आप कहाँ वोट देने की सोच रहे हैं इस बार?
सुनील त्यागी जी।
सुनील त्यागी को आप भी। tayagi samaj का क्या आपको लग रहा है कि उद्धार नहीं हुआ भाजपा के पिछले दस सालों में, क्या इतनी नाराजगी बन गई है जो?
उद्धार ही नहीं हुआ जी, बस कुछ भी नहीं हुआ।
हाँ। हम्म
यहाँ तो कोई पूछता, ठीक है जी, यहाँ तो सब जो जिसका नेता सब उसे ही पूछ रहे हैं जी, हमें कोई नहीं पूछ रहा।
हम्म। गाँव के बड़े आए हैं जी, आपका नाम जी?
अशोक त्यागी।
अशोक जी, एक चीज़ बताएं, चौबीस का चुनाव आ रहा है, कई लोगों से बात हुई है, आपका क्या रुझान है इस बार?
हमारा तो थे अपने tayagi samaj के हो, सुनील त्यागी।
सुनील त्यागी से।
हाँ जी।
लेकिन एक चीज़ बताएं, <clears throat> ऐसा क्या हो गया अगर मैं पूछ सकूं?
हम तो उनको बैनर के होने के लिए बैठे।
मैं पूछ रहा था, पिछली बार तो शायद यहाँ ज़्यादातर वोट भाजपा को गई थी,
हाँ, सब भाजपा को ही, हमने हम भी भाजपा को ही दे रहे थे।
इस बार क्या हो गया, मतलब भाजपा क्यों छोड़?
नहीं देते, वो तो अपनी मर्जी है।
नहीं नहीं, बिल्कुल लोकतंत्र में तो सबका अपना अधिकार है।
नहीं, वह बात बता ना भाई, रिया बता रहा है तो फिर क्यों उठते?
अब एक बात तो बताओ, पहली बात तो हम रिया हैं, दूसरी बात यह हमारे यहाँ एक बैंक आया, यूपी में पांच बैंक आए, निर्माण में सबसे पहले बैंक आया, दे दिया, उद्घाटन निर्माण में हो गया, पाँच किलोमीटर पर जाएगा उसका लगवा दिया।
हम्म। हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी। अच्छा, निर्माण गांव में नहीं लगा।
निर्माण गांव का बैंक और पाँच किलोमीटर पर लगवा दिया।
अच्छा।
रही बात विकास की, कहो जाओ sanjeev baliyan का यहाँ कोई विकास नहीं, जिला पंचायत ने बहुत काम करे, विधायक ने बहुत काम करे, लेकिन यहाँ कोई ऐसा काम नहीं है अब भाई उन्होंने इतना बड़ा काम कर दिया अब जिसके ऊपर हम और ये Muzaffarnagar है जी।
हम्म हम्म। ये तो बुढ़ाना सीट पड़े है ना।
था
ठीक है, लेकिन संजीव जी से आप खुश नहीं हैं?
नहीं, हम तो कोई वो लगा नहीं
हम्म
नहीं ना खुश है ना ना,
भाई, तो गांव का
हम्म
ना नाराज है, पर रिया नहीं बनने के।
हम खो।
जब वो रिया बता रहा है तो रिया नहीं बनने के।
हम्म। रिया मतलब?
रिया मतलब हम मजदूर हैं उसके।
हाँ जी।
हाँ, हम उसके मजदूर हैं sanjeev baliyan के।
किसके?
वो नु कहा किसान का मतलब जाट,
अच्छा।
जाट
समझ गए? तो हम मजदूर नहीं बनने के, हम किसान किसान ही रहेंगे, उससे तो ज़्यादा ज़मीन हमारे पर। एक मंत्री के मुंह से क्या इस तरह की बात अच्छी लगा?
हम्म
उन्होंने तो ये समझ लिया tayagi samaj से तो वोट मांगने का कोई मतलब ही नहीं, ये तो ऑटोमेटिक ही बीजेपी के यहाँ कैंडिडेट से नाराज हैं,
हम्म हम्म हम्म।
बस।
बीजेपी से नाराज नहीं।
अच्छा चलिए, एक चीज़ बताइए, आप लोग सब किसान हैं, इतना बड़ा एक किसान आंदोलन हुआ था तेरह महीने का दिल्ली की सरहदों पर तीन कानूनों के ख़िलाफ़, अभी भी एमएसपी की मांग पर चल रहा है। आप लोग क्या उस आंदोलन के समर्थन में रहे थे? क्या आपने भी उसमें जाके गाजीपुर बॉर्डर वगैरह में?
हाँ, हम भी उसके, हम भी उस समर्थन हमने भी किया, हम भी गए वहाँ। और बहुत त्यागी भी, ब्राह्मण भी, मुसलमान भी, जो भी किसान हैं सब गए वहाँ से। कोई केवल जट्टो जट्टो का वो था।
तो आप जो कह रहे हैं
उस हम कोई बिरादरीवाद से नहीं उसका वास्ता था, वो तो सब, वो तो किसान आंदोलन था। इस तरह का आंदोलन होगा तो उसमें सब साथ रहेंगे।
हाँ नहीं तो मैं पूछ रहा उसका असर इस चुनाव में कितना होगा?
नहीं
वो तो आप देख रहे हैं, आपको ज़्यादा पता हमारे से। भाई हम तो अपने गांव में तक हैं।
तो बताइए, गांव की बात बताइए।
गांव के?
हाँ जी।
गांव को आप देख रहे हो?
हाँ जी।
आप दूसरी तरफ भी जाओ, तीसरी तरफ भी जाओ, आपको पता चल जाए इसका विरोध का कितना विरोध है कितना नहीं है। इसे तो हमें कहने की जरूरत ही नहीं।
आप लोगों का तो विरोध नजर आ रहा है।
विरोध में, बिल्कुल विरोध में।
नहीं, हमने तो sanjeev baliyan के लिए जो है कादी राणा के कुर्ते फाड़ दिए थे, हमने तो उसका, हमने तो उस पर पथराव कर दिया था।
हमने क्या नहीं
आज आज क्या बात होगी और पूरा गांव साथ था।
लेकिन इस बार बिल्कुल
नहीं, इस बार बिल्कुल वोट नहीं देने के।
संजीव बालियान के खिलाफ,
sanjeev baliyan के खिलाफ है, लेकिन लेकिन बीजेपी के पक्ष में।
समझ गया संजीव बालियान, तो इसलिए
इसकी जगह कोई और कैंडिडेट होता तो उसे वोट करते।
ठीक।
हमने कैंडिडेट तो कभी देखा ही नहीं, कोई आ जाओ, हमने तो वोट करना, वोट करी
खिलाफ नहीं हम।
तो इस बार आप मतलब जो मैं समझ पा रहा हूँ,
केंद्र में चाहते हैं कि मोदी जी हम
केंद्र में आप लोग मोदी जी चाह रहे हैं, लेकिन अपने यहाँ से आप sanjeev baliyan को हराना चाह रहे हैं। नीरमाना गांव में बात करते करते गांव वाले जो हैं हमें यहाँ पर ये गांव के बिल्कुल सीमा पर ले आए हैं, जहाँ पर एक्चुअली अब यही बात है कि विकास के भी बहुत सारे सवाल होते हैं जो कहीं ना कहीं एक अंदर का गुस्सा चुनाव में फिर फूटता है। आप यहाँ देखेंगे और नज़र लगाएंगे तो यहाँ गांव में जिसको कहते हैं पानी की कोई निकासी नहीं है, जिसके चलते यहाँ पर बारिशों में पानी बहुत भर जाता है और बारिशों में जब पानी भर जाता है तो उसके चलते जो हम और भी कई सारे गांव में हमने यहाँ पर देखा है। कल हम हसनपुर लोहारी गांव में थे, वो कैराना लोकसभा में पड़ता है, लगभग यही प्रॉब्लम थी वहाँ पर, तो इससे भी ज़्यादा गहरी प्रॉब्लम थी और शिकायत थी कि सांसद इस पर कोई काम कर नहीं रहे हैं, इसके चलते पानी बहुत भर जाता है बारिशों में और बहुत लोगों को बीमारियां भी होती हैं। उसके बारे में थोड़ा सा बताइए, आप बता रहे थे कि इससे क्या दिक्कतें हो रही हैं।
दिक्कत तो पानी की निकासी नहीं है जी।
हम्म।
पानी की निकासी नहीं, एक नाला था वो जब प्रधानमंत्री योजना में सड़क बनी वो आट दिया गया।
हम्म। हाँ अच्छा, तो तो फिर कोई दूसरा बना नहीं उनकी जगह।
उस पर कोई कार्य नहीं हुई। हम मंत्री जी के पास भी गए। हाँ, हम मंत्री जी के पास भी गए, उन्होंने कोई हमारे उसका, उन्होंने कहा खोद लो, हमारे बड़े नहीं खोदे करते।
अच्छा। हम्म। अच्छा, तो उन्होंने अपनी तरफ से कोई तो क्या दिक्कतें हो रही है, खासकर कि बारिशों में क्या दिक्कतें हो रही हैं गांव के लोगों को?
कोई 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 वो नहीं करा हमारे। गाँव को आना जाना बंद हो जा, इतना इतना पानी हो जा।
कहाँ? अच्छा, और बीमारियों का क्या होता?
हाँ जी, बीमारी हो गए। हाँ, तीन मरीज तो कैंसर के, दो एक तो मर गए लिए, एक दो एक और भी हैं, आओ आपको दिखाते हैं अभी।
अच्छा अच्छा, बहुत दिक्कत मतलब उस तरीके।
दिक्कत ही दिक्कत है जी।
हाँ जी, इनसे आइए, बाबा जी यहाँ रहते हैं, इनसे बात करते हैं, इनका घर बिल्कुल यहीं पर ही है।
हमारे बाबा जी से, बाबा जी से पूछो।
बाबा जी राम राम। <clears throat> बाबा जी क्या नाम अपना? मोल्लड़ जी। आ, बाबा जी क्या लग रहा है, इतने आपका घर यहाँ पर है, कितनी दिक्कत होती है बारिशों में?
भाई पानी और चलना पड़ा और क्या दिक्कत है।
अच्छा,
पानी निकलती नहीं।
तो आपने सांसद जी जो मंत्री जी भी हैं उनको बोला नहीं यहाँ पर कुछ साफ सफाई की जाए, यहाँ पर पानी की निकासी के लिए नाला बनाया जाए?
हम गए थे जी, इन्होंने ही भेजे थे।
हाँ। हम्म।
नहीं सब साफ सफाई वाला तो बेचारा अपना काम करके चले जा, जो कोई उसका उसका अपना कर दे।
अच्छा अच्छा, ठीक है, ठीक है जी। तो आप लोग जा रहे हैं, डेंगू वगैरह के भी केस होते हैं बारिशों में?
हाँ, डेंगू के खूब खूब हो जी।
खूब केस होते हैं। ठीक है,
हम्म, हाँ, वहाँ भी चलो।
आइए उधर भी बात करते हैं। अच्छा, राम राम। तो बाबा जी राम राम।
राम राम बैठो भाई, राम बैठो।
बाबा जी ये बताओ, आपके घर के ठीक सामने यहाँ पानी की दिक्कत बता रहे हैं गांव वाले।
पानी जी जिस दिन बारिश हो रजवा सा चलेगा।
अच्छा।
सारे गाँव के अंगेलों तो लेकर अंकर जोड़ की पाल तक का पानी आ रहा है, जोड़ बीस मीटर भी नहीं।
हम्म हम्म।
हमारे से ज़्यादा नरक में कुछ नहीं, इतनी दिक्कत हो रही है
अच्छा, इतनी दिक्कत हो रही। आपके सांसद जी यहाँ पर जो है उनने किया नहीं कुछ उस पर?
भाई। सांसद के मैं बीजेपी में पहले जनसंघ में था, अब बीजेपी में जब तो वोट उसे ही दे रहा, करता कोई कुछ है नहीं।
जी। हाँ जी। अच्छा, तो आप ज़िंदगी भर जनसंघ में रहे हैं, फिर भाजपा में रहे हैं, तो आज जिस तरह के आ, सांसद हैं यहाँ पर, क्या आप खुश हैं कि फाइनली आपकी पार्टी जब इतने पूर्ण बहुमत से आई, यहाँ पर सरकार बनाई, क्या सांसद आपके मन के बने?
भाई बात सुन लो,
हाँ जी।
दो योजना तो संजीव बन रहा वोट में यहाँ चूड़ा आ जाओ, जाट आओ, जाट ही आओ ज़्यादा कर तो जाट हम त्यागी को वोट नहीं दे सकता।
जी। हम्म। हम्म। सुनील त्यागी को आप नहीं दे रहे?
अच्छा जी नहीं, हम चाह रहे हैं अपना संगठन बनाना, हमारा भी कोई उठा।
हाँ जी।
देंगे।
आप सुनील त्यागी को देंगे?
हाँ जी।
आप तो भाजपा में रहे हैं पूरी ज़िंदगी, जनसंघ में रहे हैं।
भाजपा में रहा जी, जब भाजपा कुछ नहीं कर रहा तो क्या करूं? अप, अपने की ये तो काना हो लंगड़ा हो जाटो को जाए बोलते चले जा। बाबूजी हमारे में क्या कसूर है, जब हमारा कोई उठ रहा है हम सबको लेकर तो खड़े हो, हमारा हार जाओ जाए जी जाओ।
तो भाजपा या जनसंघ ने हमेशा ये कहा है कि भाई पैंत मतलब हम यहाँ पर सारे हिंदुओं को जाति के ऊपर उठ के हम हिंदुओं को एक होने की ज़रूरत है, आरएसएस भी यही कहे।
नहीं।
तो फिर ऐसा क्या हो गया? आप खास करके मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आप तो जनसंघ में भी रहे हैं पहले के समय से, कि इस बार वो जो सपना एक है वो पूरा नहीं हो पा रहा है।
होने का नहीं जी।
हाँ जी।
अब का यो होता नहीं बाबूजी, यहाँ गुंडों का राज हो रहा।
हम्म
चार की ये सुनो, और मैं पिछले ही योजना तो इसमें है बीजेपी में, हमारे बस की ना तो मोटरसाइकिल चलानी ना खाट पर तो उठना।
सही बात। हम्म हम्म हम्म
और नहीं हम भी उनसे जो पैसे लगा रहे मकान में काम हो रहा है, हम भी विश्वास हो रहे ठुआ गया ढुआ गया भरा करके बनाते। बाकी इतना हाँ और हम सड़क को ऊँची नहीं होने देंगे, ज्योति बनो या ना बनो सारी मर्जी। इस नाले में हमारे पाँच चार घरों का पानी आवो। आज जमीन माप के देख लो, जब जमीन चक में फालतू ना हुई मैं अपना चक छोड़ दूंगा।
मैं समझता हूँ आपकी बात।
चलो चलो उस बात को जो, जो,
ये हम यहाँ नीरमाना गांव में त्यागी बहुल गांव हैं। आम तौर पे यहाँ पर पिछले कम से कम दो योजनाओं से, और शायद उससे पहले भी, लेकिन पिछली दो योजनाओं में तो लगभग एक तरफा भाजपा को वोट गई थी।
हाँ जी, सब भाजपा के थे यहाँ टोटल।
लेकिन जो ताऊ कह रहे हैं सब भाजपा के थे, और यहाँ पर ताऊ जो हैं जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी जनसंघ और फिर भाजपा को दी, लेकिन आज निराशा इतनी बढ़ गई है कि यहाँ पर उनके काम नहीं हो रहे हैं। कई चीज़ों में इनको लगा है कि कई ऐसी बातें बोली गई हैं जिनसे इनको लग रहा है इनकी बिरादरी की भी कहीं ना कहीं आ, उनको इंसल्ट किया गया है, और इसीलिए यहाँ पर लोग अपने स्वतंत्र या निर्दलीय उम्मीदवार जो है सुनील त्यागी, उसकी तरफ यहाँ पर लोगों का ज़्यादा रुझान लग रहा है। चुनावी माहौल गर्मा रहा है। CCA के साथ जुड़े रहें। यूपी से अब तक खबरें आती रहेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद।